हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का नौकरी तक यूट्यूब चैनल के इस नए वीडियो पे। दोस्तों फाइनली दो दिन के बाद मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक नई वैकेंसी के साथ। एंड ये जो वैकेंसी है, इस वैकेंसी के लिए आप सभी एलिजिबल होने वाले हो। जी हाँ, दोबारा सुन लो, आप सभी एलिजिबल होने वाले हो क्योंकि क्वालिफिकेशन बहुत ही कम आया गया है। पोस्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं इकतालीस सौ छियासठ पोस्ट के लिए जो वैकेंसी होने वाली है। लॉकडाउन में क्या हुआ कि बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं, बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई है, बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए। तो उन लोगों के लिए वैकेंसीज होने वाली है कि आप लोग जरूर इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई करें। एंड इसके लिए अप्लाई करना है, किसी भी तरह कोई एग्जाम्स नहीं देना है। जी हाँ, आपका डायरेक्ट जो है आपके मार्क्स के बेसिस पे आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। ईजिली आप इस जॉब्स को पा सकते हो। फिलहाल हम बात कर लेते हैं डिपार्टमेंट की। तो यहाँ पे देख सकते हो भारतीय डाक विभाग की तरफ से ये नई वैकेंसी आई है जिसके लिए सीधी भर्ती होगी। एंड इसमें पोस्ट मैंने बता दिया है चार हज़ार एक सौ छियासठ पोस्ट के लिए। एंड डिटेल्स में जानकारी मैं आप लोगों को दे देता हूँ कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कौन कौन नहीं कर सकता है, फॉर्म फीस क्या लगने वाला है एंड इसमें और भी क्या प्रोसीजर है, पूरी जानकारी हम लोग जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों जिस डिपार्टमेंट की तरफ से ये वैकेंसीज आई है उसका ऑफिशियल वेबसाइट मैंने ओपन कर लिया है। इस ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें डे, डेली बेसिस पे नई नई जॉब्स के अपडेट पाने के लिए। एंड अगर आपने इस वीडियो को अभी तक एक लाइक भी नहीं किया तो एक लाइक जरूर करें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट देख रहे हो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे इस तरह का एक ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो लिंक चेक कर लेना। चेक करने के बाद जो है आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पे शो करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं लाइव नोटिफिकेशन, जो भी नई वैकेंसी जाती है उसका लाइव नोटिफिकेशन शो होता है। तो यहाँ पे जो है तीन स्टेट में वैकेंसी आई है। यहाँ पे देख सकते हो आप, हरियाणा में आई है छः सौ आठ पोस्ट के लिए, एमपी में आई है, मध्य प्रदेश में अट्ठाईस सौ चौंतीस पोस्ट के लिए एंड उत्तराखंड में आई है सात सौ चौबीस पोस्ट के लिए, ठीक है। तो इसके लिए क्या है कि तीन स्टेट से अगर आप नहीं भी बिलोंग करते हो, ऑल इंडिया के सिटीजन हो, आप इंडिया से बिलोंग करते हो, तो आप किसी भी स्टेट से जो है अप्लाई कर सकते हो, किसी भी स्टेट के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हो इस स्टेट में। एंड ऑल इंडिया की वैकेंसी जो कोई भी कैंडिडेट आसानी से अप्लाई कर सकता है। बट आपको ध्यान में बस इतना रखना है कि जिस एरिया के लिए आप अप्लाई करते हो वहाँ पे कि लोकल लैंग्वेज की जो है जानकारी होनी चाहिए, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो जब आपका वहाँ पर जो है ज्वाइनिंग हो तभी, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं डिटेल्स में। देखो अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हो तो उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल हम बात कर लेते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फर्स्ट स्टेप में रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, सेकंड स्टेप में आपको फ़ी पेमेंट करना है और थर्ड स्टेप में यहाँ पे देख सकते हैं जो भी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह है सब आपको फुलफिल करके जो है अपलोड कर देना, ठीक है। डेट्स के बारे में बात कर लूँ तो यहाँ पे देख सकते हो अगर हम हरियाणा, मध्य प्रदेश या उत्तराखंड की बात करें तो स्टार्टिंग डेट जो है आठ जून से यहाँ पे देख सकते हो स्टार्ट हो, हो गया है एंड लास्ट जो है सात जुलाई रखा गया है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो सात जुलाई से पहले अप्लाई कर लेना, ठीक है। एंड अगर आप इस वैकेंसीज़ के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके आपको इस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन डाउनलोड करना होगा। जैसे क्लिक करोगे नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। उसमें बेसिक जो भी चीज़ें बताई गई है मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ, मुझे पता है, मैंने ऑलरेडी पढ़ रखा है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ क्वालिफिकेशंस की, ठीक है।
तो क्वालिफिकेशन 10th पास, अगर आप 10th पास हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जॉब लोकेशंस की। जॉब लोकेशन तो तीन स्टेट की वैकेंसी आई, तो यहाँ पे हरियाणा, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड में ही होगा। फीस की बात कर ले तो फीस आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा, ठीक है। अब एज की बात कर लेते हैं तो एज जो है अठारह से जो है इकतालीस साल होता है, बट इसमें अगर आप एस सी हो, एस टी हो, बी सी हो तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। तो जो भी मेन चार पांच चीज़ें थी उसके बारे में मैंने आपको बताया। अगर आप ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करो, नोटिफिकेशन डाउनलोड करो, फिर अप्लाई करो, ठीक है। एंड अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे क्लिक करके जो है आप आसानी से अप्लाई कर सकते हो। तो एक लेटेस्ट वैकेंसीज है एंड मैं तो कहूँगा कि आप इस वैकेंसीज के लिए ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि लॉकडाउन में आप ऐसे भी घर बैठे हो, अगर इस तरह की जॉब आपको मिल जाती है तो काफ़ी अच्छी खासी सैलरी भी होती है। यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन के बीच सैलरी होती है एंड विदाउट एग्जामिनेशन कोई मेहनत नहीं करनी है, आप आसानी से इस जॉब को पा भी सकते हो। तो फिलहाल जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, वहाँ से जाके आप चेक करो एंड इसके लिए अप्लाई जरूर करो। एंड telegram का भी चैनल है, वहाँ उसको भी आप ज्वाइन करो, वहाँ भी लेटेस्ट नई नई अपडेट्स मैं देता रहता हूँ। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.